हेलो बच्चों, मैं हूं प्रबल प्रताप और स्वागत करता हूं आप लोगों का doubtnut live में। तो बेटा आज है हमारा ELECTRICITY का लेक्चर नंबर 4 और बात करूं तो जो हमारी क्वेश्चन सीरीज चल रही है ELECTRICITY के ऊपर उसकी, अ, फोर्थ क्वेश्चन सीरीज है ये। तो कल मैंने आप लोगों को क्वेश्चन दिया था जो कि होमवर्क में करके लाने को मैंने आप लोगों को बोला था। प्रीवियस ईयर बोर्ड्स में आया हुआ क्वेश्चन है, 5 मार्क्स का क्वेश्चन था। तो आई होप आप लोग उसको अटेंड तो करके आएंगे एटलीस्ट। आप लोगों से सॉल्व हुआ नहीं हुआ वो इतना मैटर नहीं करता, मैटर बस ये करता है कि तुम लोगों ने कोशिश करी उसको सॉल्व करने की या नहीं करी। अगर हो गया तो बहुत अच्छी बात है, नहीं हुआ तो अभी मैं करवा दूंगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो क्लास को अपन शुरू करते हैं जल्दी से। उसके पहले एक अनाउंसमेंट देख लो कि CLASS 10 CBSE बोर्ड 2021 के लिए एक वीआईपी कोर्स ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है। उसकी खासियत कुछ इस तरीके से है कि वहाँ पे आप लोगों को लाइव डाउट डिस्कशन देखने को मिलेगा, जैसा कि हमारी एक्सपीरियंस क्लासेस में होता है। इंटरैक्टिव क्लासेस वहाँ पे होंगी, जैसा कि, जैसा कि आप जो भी कमेंट डालते हो उसको मैं हैंड टू हैंड उसको एंटरटेन करता हूँ। आपका जो भी डाउट होता है मैं हाथों हाथ सॉल्व कर देता हूँ एक्सपीरियंस क्लासेस में। तो सिमिलरली वहाँ पे आपको daily basis पे वो सब चीज़ें देखने को मिलेगी। स्ट्रक्चर्ड कोर्स होगा प्रॉपर कि किस टाइम पे क्या आपका चैप्टर चल रहा होगा और कब तक आपका कोर्स खत्म हो जाएगा, it will be decided already, ठीक है। और notes आपको प्रिपेयर्ड मिलेंगे कंप्लीटली, जो भी टॉपिक हम पढ़ रहे हैं उसके आपको, अ, प्रॉपर notes मिलेंगे ताकि आप अच्छे से रिवाइज कर सको। एनसीईआरटी और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का डिस्कशन भी होगा, आपके मंथली और Weekly test सीरीज होंगी, डेली प्रैक्टिस प्रॉब्लम्स मिलेंगी, होमवर्क मिलेगा, आपके स्पेशल सेशंस होंगे कि रिवीजन किस तरीके से करना है, एग्जाम किस तरीके से आपको अटेंड करना है। तो ये सब चीज़ें आपको वहाँ पे सिखाई जाएंगी। तो एक बार मुझे जल्दी से बता दो, पोल करवा रहा हूँ मैं कि क्या आप लोग वीआईपी कोर्स ज्वाइन करने में इंटरेस्टेड हो? हाँ या ना में जवाब दे देना, फिर अपन क्लास को स्टार्ट करते हैं। चलो बेटा, तो अपन शुरू करते हैं क्लास को बिना किसी देरी के क्विज के साथ। तो पहला क्विज है, अटेंड करो इसको जल्दी से। पोल का रिस्पॉन्स दे दिया ना सब लोगों ने। अब ये जो पहला क्विज आया है आप लोगों के सामने, इसको जल्दी से अटेंड करो। आसान सा सवाल है, ज़्यादा टाइम नहीं लगना चाहिए तुम लोगों को इसे सॉल्व करने में, बेसिक क्वेश्चन है। क्विज आ गया बेटा। चलो अगला सवाल। अगला सवाल है, device that maintains electric potential difference between two points is called. अरे जो डिवाइस पोटेंशियल डिफरेंस मेंटेन करके रखती है उसे क्या बोलते हैं अपन, जल्दी से बता दो।
चलो डिस्कस करते हैं बेटा क्वेश्चंस। पहला क्वेश्चन बोल रहा है चार्ज है थर्टी कूलम पास हो रहा है, अ, थ्री सेकंड्स में। तो करंट अपन जानते हैं करंट क्या होता है यार, charge flown per unit time, कि पर यूनिट टाइम में कितना चार्ज फ्लो हुआ। अब क्वेश्चन ने मेरे को दे रखा है कि तीन सेकंड में थर्टी कूलम का चार्ज पास हो गया, तो करंट की वैल्यू क्या आ जाएगी, चार्ज कितना पास हुआ थर्टी कूलम, टाइम कितना लगा थ्री सेकेंड्स, ठीक है। तो यहाँ से आ गई मेरे पास टेन, टेन क्या कूलम पर सेकेंड, और उसी को अपन क्या बोलते हैं एम्पियर्स, ठीक है। तो ये टेन एम्पियर मेरे पास वैल्यू आ गई करंट की, जो कि ऑप्शन नंबर बी में दे रखा है, तो option number B will be the correct answer for this question. अगला सवाल क्या बोल रहा था अपना, अगला सवाल बोल रहा था वो डिवाइस जो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल डिफरेंस मेंटेन करके रखती है। तो यार सपोज करो मेरे पास कुछ भी इलेक्ट्रिक सर्किट है, एक्स वाई जेड कुछ भी, जिसमें रजिस्टर, एमीटर, वोल्ट मीटर, दुनिया भर की चीज़ें लगी हुई हैं। तो अगर मैं यहाँ पे बैटरी लगाऊँ एक, तो बैटरी का काम क्या होता है यार कि वो इस पॉइंट और इस पॉइंट के बीच में कांस्टेंट पोटेंशियल डिफरेंस मेंटेन करके रखती है। फॉर एग्जांपल अगर इसका पोटेंशियल डिफरेंस अगर वी है तो ये वी वोल्ट का पोटेंशियल डिफरेंस यहाँ पे ई एम एफ अगर इसका वी है तो वी वोल्ट का पोटेंशियल डिफरेंस मेंटेन करके रखेगी हमेशा, ठीक है। तो उस डिवाइस को अपन क्या बोलते हैं, सेल। सेल या बैटरी एक ही बात है, ऑप्शन में अपने को सेल दे रखा है तो सेल टिक करेंगे अपन। अब जल्दी से आते हैं अपन उस क्वेश्चन के ऊपर जो मैंने आप लोगों को सॉल्व करने के लिए दिया था। देखो सवाल ये है, सवाल बोल रहा है how should two resistors with resistances R1 ohm and R2 ohm be connected to a battery of EMF V volts so that the electrical power consumed is minimum. ये बोल रहा है कि मेरे पास दो रेजिस्टेंस है, एक R1 ओम का एक R2 ओम का, उनको मैं किस तरीके से कनेक्ट करूं, किस तरीके से कनेक्ट करूं कि जो पावर कंज्यूम हो वो मिनिमम रहे। तो देखो पावर की अगर मैं बात करूं बेसिक टर्म्स में तो पावर होती है अपनी P equal to V I, ठीक है। अब जो भी रजिस्टर, जो भी सर्किट रहा होगा मैंने, उसको मैंने किसी बैटरी से कनेक्टेड, वो बैटरी से कनेक्टेड है और उसका ई एम एफ है वी, तो जो ई एम एफ वी है वो तो फिक्स्ड है, बैटरी तो मैंने चेंज करी नहीं, तो ई एम एफ तो फिक्स्ड है, यानी कि ये वैल्यू तो कांस्टेंट है, ठीक है। पावर चाहिए मेरे को मिनिमम, और अगर पावर मिनिमम होनी चाहिए यानी कि करंट मिनिमम होना चाहिए। भाई वी तो कांस्टेंट है, आई मिनिमम होगा तो मेरे को पावर भी मिनिमम मिल जाएगी। और करंट मिनिमम कब होगा, जब रेजिस्टेंस मैक्सिमम होगा। भाई करंट मिनिमम कब होगा, जब रेजिस्टेंस मैक्सिमम होगा। तो रेजिस्टेंस अपना मैक्सिमम होना चाहिए। और अब तुम ये बात मेरे को बताओ कि अगर तुम्हारे पास दो रेजिस्टेंस है और उससे तुम्हें मैक्सिमम से मैक्सिमम रेजिस्टेंस बनाना है तो तुम उसे सीरीज में कनेक्ट करोगे कि पैरेलल में कनेक्ट करोगे? जल्दी से बताओ मेरे को, भाई सीरीज में कनेक्ट करोगे कि पैरेलल में कनेक्ट करोगे? जो लोग बोल रहे हैं पैरेलल में कनेक्ट करेंगे, बेटा याद करो अगर दो रेजिस्टेंसेस को मैं पैरेलल में कनेक्ट करता हूं तो जो रिजल्टेंट रेजिस्टेंस आता है उसकी वैल्यू उन दोनों रेजिस्टेंसेस से कम होती है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं टू ओम और टू ओम के दो रेजिस्टेंसेस को पैरेलल में कनेक्ट कर रहा हूं तो जो रिजल्टेंट रेजिस्टेंस आएगा वो वन ओम आएगा, और वहीं पे अगर मैं दो ओम और दो ओम के रेजिस्टेंस को सीरीज में कनेक्ट करूंगा तो जो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस आएगा वो आएगा फोर ओम। तो रेजिस्टेंस ज़्यादा कब आएगा, जब मैं उनको सीरीज में कनेक्ट करूंगा।
ठीक है बेटे, तो फर्स्ट पार्ट का आंसर तो क्या हो गया कि मुझे किस में कनेक्ट करना चाहिए उन लोगों को, उन दोनों रेजिस्टेंसेस को सीरीज में। और ये 5 मार्क का क्वेश्चन है, 5 मार्क के क्वेश्चन में से आपके लिए ये जो फर्स्ट पार्ट था ये 1 मार्क का था। ठीक है, ये 1 मार्क का पार्ट था, जो ए पार्ट था, इसके लिए आपको मिलते पूरे पूरे 1 मार्क। ठीक है बेटा, अगला पार्ट क्या बोल रहा था, अगला पार्ट बोल रहा था in a house 3 bulbs of 100 watt each are lighted for 5 hours daily, 2 fans of 50 watt each are used for 10 hours daily and electric heater of 1 kilowatt hour is used for an half an hour daily. Calculate the total energy consumed in a month of 31 days and its cost at the rate of 3.60 rupees per kilowatt hour. यह आया था आपके 2017 बोर्ड्स में। ठीक है, तो देखो सवाल आसान है, बस थोड़ा सा लंबा है। आपको क्या करना है, जैसे बल्ब जलाया तो बल्ब के लिए एनर्जी कैलकुलेट कर लो, फिर अपन ने फैन चलाया तो उसके लिए एनर्जी कैलकुलेट कर लो, इलेक्ट्रिक हीटर के लिए कर लो, पर डे में कितनी करेंगे ये, फिर एक दिन में अगर इतनी कर रहे हैं तो 31 डेज में कितनी करेंगे वो निकाल लेना, फिर उसके बाद टोटल एनर्जी आ गई तुम्हारे पास कितनी कंज्यूम हुई। ठीक है, और एक यूनिट एनर्जी के लिए तुम्हें रेट दे रखी है 3.60, तो जो टोटल एनर्जी आएगी उसको 3.60 से मल्टीप्लाई कर दोगे तो तुम्हारे पास महीने का ELECTRICITY बिल आ जाएगा। ठीक है, करके देखते हैं इसको। प्लॉट समझ में आया पहले करना कैसे? देखो पहली बात तो मेरे को क्या दे रखा है, सबसे पहले मेरे को दे रखा है भैया कि आ, तीन बल्ब है जो 100 वाट के हैं और वो चल रहे हैं 5 घंटे डेली, तो उनकी एनर्जी कैसे निकालूंगा मैं? भाई एनर्जी क्या है, पावर इनटू टाइम। तीन बल्ब है मेरे पास, ठीक है, 100 वाट का एक बल्ब है और वो चल रहा है कितने टाइम के लिए, 5 आवर्स के लिए, और एनर्जी चाहिए मुझे किलो वाट आवर्स में। ठीक है, एनर्जी मेरे को चाहिए किसमें, किलो वाट आवर्स में। ये मेरे को दे रखा है 100 वाट, तो किलो वाट आवर में अगर मेरे को करना है तो देखो एक बल्ब के लिए अगर मैं बात करूं, एक बल्ब के लिए बात करूं तो कितना हो जाएगा, 5 इंटू हंड्रेड, ये कितना आ गया मेरे पास 500 watt hour, 500 watt hour आ गया मेरे पास। ठीक है, और सिमिलरली ऐसे तीन बल्ब से तो तीन बल्ब के लिए कितना हो जाएगा भैया, तीन बल्ब के लिए हो जाएगा, इसको मल्टी मल्टीप्लाई कर दूंगा 3 से, तीन बल्ब कितना कंज्यूम करेंगे यार, अगर एक बल्ब 500 कर रहा तो तीन कितने करेंगे, 3 इंटू फाइव हंड्रेड, और ये कितना आ जाएगा 1500 watt hour, 1500 watt hour. अब मेरे को चाहिए किसमें, किलो वाट आवर में, क्योंकि जो मेरे को रेट दे रखी है बेटे वो दे रखी है पर किलो वाट आवर की। भाई एक किलो वाट आवर के लिए 3.60 लगेगा, मुझे बताना है कि जितने भी टोटल निकलेंगे वो किलो वाट आवर में निकलने चाहिए, तो ही मैं कैलकुलेट कर पाऊंगा। ठीक है, तो अब यहां से देखना, तीन बल्ब कितना कंज्यूम कर रहे थे, 1500 वाट आवर, तो अगर किलो वाट आवर में देखूं तो तीन बल्ब कितना कंज्यूम कर रहे हैं बेटे, ये देखो 1.5 किलो वाट आवर।
तीन बल्ब के लिए मेरे पास आ गया, ठीक है। अब अपन सिंपली फैंस के लिए निकाल लेते हैं, सिमिलरली जैसे अपन ने इसके लिए निकाला फैंस के लिए भी निकाल लेते हैं, ठीक है। कितने भैया, दो पंखे हैं, दो पंखे चल रहे हैं और दस घंटे के लिए, और एक पंखा है फिफ्टी what का, ठीक है। तो अगर मैं बात करूं टू फैंस के लिए तो पंखे कितने भैया, दो, ठीक है। या फिर ऐसे देखो, ठीक है, एक पंखा कितने का है, पचास वॉट का, वो दिन में कितने घंटे चल रहा है, दिन में चल रहा है वो दस घंटे, डेली दस घंटे चल रहा है। तो एक पंखा कितना कंज्यूम करेगा, फिफ्टी इंटू टेन वाट आवर, और ऐसे कितने पंखे हैं, दो पंखे, तो इसको टू से मल्टीप्लाई कर दूंगा तो ये कितना आ जाएगा मेरे पास, फाइव हंड्रेड इंटू टू यानी कि वन थाउजेंड, और वन थाउजेंड ये आएगा वाट आवर में, और मुझे किलो वाट आवर में चाहिए तो इसको डिवाइड कर दूंगा वन थाउजेंड से, तो ये आ जाएगा वन किलो वाट आवर, यानी दो पंखों का मेरे पास आ चुका, दो पंखों का मेरे पास आ चुका। यार तुम लोग अटेंड करके आए होंगे इस क्वेश्चन को तो बहुत आसानी से समझ में आ रहा होगा तुम्हें ये, ठीक है। अब सिमिलरली इलेक्ट्रिक हीटर के लिए भी निकाल लेता हूँ। इलेक्ट्रिक हीटर के लिए बात करूँ तो वन किलो वाट आवर का है, मतलब इसकी एनर्जी मेरे को ऑलरेडी दे रखी है, कितनी, वन किलो वाट आवर, यानी कि एक घंटे में ये वन किलो वाट की एनर्जी कंज्यूम करेगा। और ये चल कितने रहा है दिन में, आधा घंटा चल रहा है, तो जब एक घंटे में वन किलो वाट कंज्यूम करेगा पावर, तो आधे घंटे में कितनी करेगा, जीरो पॉइंट फाइव। तो इलेक्ट्रिक हीटर के लिए अगर बात करूं, इलेक्ट्रिक हीटर के लिए बात करूं तो वन किलो वाट आवर का है और चल कितना रहा है, हाफ आवर, तो यहाँ से कितना आ गया तुम्हारे पास, zero point five kilo watt hour, मतलब एक घंटे में इतनी करता तो आधे घंटे में कितनी करेगा, zero point five kilo watt hour. ये आ गई तुम्हारे पास एनर्जी एक दिन की, एक दिन में कितनी करेगा ये, अब टोटल निकाल लो भैया, तीन बल्ब इतना कर रहे थे, दो पंखे इतना कर रहे थे, एक इलेक्ट्रिक हीटर इतनी कर रहा था, तो इन वन डे एक दिन में कितनी करेंगे ये, one point five kilo watt hour तो बल्ब कर लेंगे, प्लस वन किलो वाट आवर तुम्हारा कौन कर लेगा, पंखा कर लेगा, प्लस प्लस तुम्हारा जो इलेक्ट्रिक हीटर है वो कितनी कर लेगा, जीरो पॉइंट फाइव, तो ये कितना आ गया, two plus one three, three kilo watt hour की energy per day, per day consume होएगी, यानी एक दिन में तीन किलो वाट आवर तुम्हारा कंज्यूम होएगा। तो थर्टी वन डेज में कितना होगा, तुमसे थर्टी वन डेज के लिए पूछा है, थर्टी वन डेज में हो जाएगा three into thirty one kilo watt hour. तो पूरे महीने में अगर इकतीस दिन का महीना है तो कितनी कवर होएगी, ये कवर हो जाएगी नाइन्टी थ्री किलो वाट आवर, यानी इकतीस दिन में तुम्हारी नाइन्टी थ्री किलो वाट आवर की एनर्जी कंज्यूम हो जाएगी, ठीक है। अब इकतीस दिन में तुम्हारी थर्टी वन डेज में कितनी एनर्जी कंज्यूम हुई ये तो आ गया। पर यूनिट एनर्जी कितनी है, पर यूनिट की कॉस्ट कितनी है, पर यूनिट एनर्जी की कॉस्ट है थ्री पॉइंट सिक्स जीरो रुपीज़, ठीक है। तो अब तुम्हारे पास कंज्यूम कितनी हुई, तुम्हारे पास कंज्यूम हुई नाइन्टी थ्री किलो वाट आवर। तो इन रुपीज़ निकालोगे अगर तुम in rupees for 31 days. इसको किससे मल्टीप्लाई कर दोगे भैया, एक किलोवाट का आर है, एक किलोवाट आवर के लिए है 3.60 रुपीज़, तो 93 किलोवाट आवर के लिए कितना हो जाएगा, 91 इंटू 3.60, और इसकी वैल्यू तुम कैलकुलेट करोगे तो कितनी आ जाएगी तुम्हारे पास, 334.8 रुपीज़। ठीक है, या आजकल तो रुपया का साइन बदल गया है, आजकल तो ऐसा हो गया ना, ऐसे ऐसे करके ऐसे, ठीक है, वो लगा लो ये लगा लो एक ही बात है, अल्टीमेटली तुम्हें आंसर से मतलब है, नंबर इसमें भी तुम्हें पूरे ही मिलेंगे। ठीक है, तो आई होप तुम लोगों को ये समझ आया होगा। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। चलो, तो अल्टीमेटली अपन ने किया क्या वो मैं दोबारा बता देता हूँ तुम्हें। मुझे दे रखा था सेकंड पार्ट में कि तीन बल्ब चल रहे हैं 100 वाट के पाँच घंटे के लिए, दो पंखे चल रहे हैं पचास वाट के दस घंटे के लिए, और एक किलोवाट आवर का इलेक्ट्रिक हीटर चल रहा है आधे घंटे के लिए। तो एक दिन में टोटल एनर्जी कितनी कंज्यूम होगी वो मैंने निकाल ली। मुझसे पूछा था इकतीस दिन में बिल कितना आएगा, तो एक दिन की मेरे पास आ गई, इकतीस दिन में कितनी होगी उसको मैंने थर्टी वन से मल्टीप्लाई कर दिया। ठीक है, इतनी यूनिट आ गई मेरे पास, कितनी, 93 किलोवाट आवर, और वन किलोवाट आवर की रेट कितनी है, 3.60, तो 93 किलोवाट आवर की कितनी हो जाएगी, 334.8 रुपीज़। यानी महीने का बिल तुम्हारा पता है कितना आएगा, 334.8 रुपीज़। समझ आई बात? ELECTRICITY बिल जो तुम्हारे घर के बिल आते हैं ना वो इसी तरीके से कैलकुलेट होते हैं। ठीक है, अल्टीमेटली बात जो तुम्हारा मीटर होता है ना वो काउंट कर रहा होता है ये कितनी यूनिट बिजली तुम, कितनी यूनिट ELECTRICITY तुम daily basis पे यूज़ कर रहे हो। ठीक है, और जितनी यूनिट तुम यूज़ करते हो पर यूनिट के रेट से उसको मल्टीप्लाई कर दिया जाता है। अब वो बात अलग है, अलग अलग जगह पे पर यूनिट ELECTRICITY की प्राइस अलग अलग होती है। ठीक है, अब अगर इसके मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन की बात करूं तो ये जो पहला पार्ट था तुम्हारा ये था वन मार्क का, ठीक है, पाँच मार्क का क्वेश्चन था ना, तो जो फर्स्ट पार्ट था तुम्हारा वन मार्क का था। उसके बाद ये जो तुमने निकाला ना, ये जो बेटे तुमने निकाला कि बल्ब के लिए कितना लगेगा, इसके लिए वन मार्क था। फिर तुमने निकाला फैन के लिए कितना लगेगा, इसका वन मार्क था। ठीक है, और तुमने निकाला इलेक्ट्रिक हीटर का कितना है, इसका वन मार्क था। ठीक है, फिर उसके बाद तुमने निकाला कि भैया एक दिन में इतना है तो थर्टी वन डेज में कितना होगा, उसके लिए तुम्हारा था आधा मार्क। ठीक है, और ये जो तुमने फाइनल आंसर निकाला उसको थ्री पॉइंट सिक्स जीरो से मल्टीप्लाई करके, इसके लिए था तुम्हारे पास आधा मार्क। तो इस तरीके से ये स्टेप मार्किंग का क्वेश्चन था, पूरे तुम्हें पांच नंबर देके जाता अगर तुम पूरा सॉल्व कर देते तो। वन मार्क फर्स्ट पार्ट का, फिर तीन एलिमेंट्स के लिए तुमने सॉल्व किया, बल्ब, फैन और इलेक्ट्रिक हीटर, तो तीन मार्क्स उसके फोर हो गए और आधे आधे नंबर के ये थे जब तुमने बात की कैलकुलेशन करी। ठीक है, तो चमका के नहीं चमका मेरे बेटे, जल्दी से बता दो। ठीक है, थोड़ा सा लेंदी क्वेश्चन था ये, तुम लोग अटेंड करके आए हो, तुम्हें आसानी से समझ में आ गया होगा अगर अटेंड करके आए हो तो।
ए वाला समझ में नहीं आया तो ए वाला इधर देखना। ए वाला ये बोल रहा था कि भैया पावर जो है मिनिमम होनी चाहिए। तो पावर क्या होता है? V into I, V into I होती है मेनली पावर, ठीक है। अब वी तो कांस्टेंट है क्योंकि मैंने वी वोल्ट की बैटरी लगा रखी है, वी तो चेंज होगी नहीं। आई मिनिमम होगा तो पावर मिनिमम आ जाएगी। भैया आई अगर मिनिमम होगा तो पावर भी मिनिमम आ जाएगी। करंट मिनिमम कब होगा? जब करंट को रोकता कौन है, करंट को रेस्ट्रिक्ट कौन करता है? रेजिस्टेंस। तो करंट मिनिमम कब होगा? जब रेजिस्टेंस मैक्सिमम होगा। रेजिस्टेंस मैक्सिमम कब होगा? जब उनको मैं सीरीज में कनेक्ट करूंगा। अगर उनको पैरेलल में कनेक्ट करूंगा तो रेजिस्टेंस जो इक्विवेलेंट आएगा उसकी वैल्यू कम होगी एज कंपेयर टू जब मैं उन दोनों को सीरीज में कनेक्ट करूंगा, क्योंकि सीरीज में कनेक्ट करने पर मेरे को सिंपली ऐड हो जाते हैं। अब एग्जाम्पल भी देके बताया था कि दो अगर रेजिस्टेंस है मेरे पास दो ओम के, ठीक है, तो टू ओम और टू ओम को सीरीज में कनेक्ट करूंगा तो फोर ओम आएगा, और वहीं पे उनको पैरेलल में कनेक्ट करूंगा तो वन ओम आएगा। तो करंट मुझे कम कब मिलेगा? जब रेजिस्टेंस ज़्यादा होगा। और ज़्यादा कब मिल रहा है? जब मैं उनको सीरीज में कनेक्ट कर रहा हूँ। पक्की बात बेटे। तो आई होप ये तुम्हें समझ आया होगा अच्छे से। अगले सवाल पे आते हैं अपन लोग। अगला सवाल, ये बोर्ड्स में आया हुआ क्वेश्चन है ये भी। Consider the following electric circuit. ऐसा इलेक्ट्रिक सर्किट दे रखा है, इसको कंसिडर कर लो भैया, ठीक है, इसको देख लो एक बार क्या दे रखा है। और तुमसे सवाल पूछे which two resistors are connected in series, कौन से पैरेलल में है, ये तो बहुत आसान सवाल है। अगर हर रजिस्टर दो ओम का है तो कितना करंट फ्लो होगा सर्किट में, ये भी तुम्हें बताना है, ठीक है। ये तुम्हारा थ्री मार्क्स का क्वेश्चन था। तो देखो अगर इस सर्किट को अपन एनालाइज करें तो सर्किट में मेरे को दे रखा है भैया पाँच वोल्ट की तो बैटरी लगी हुई है, एक आर फाइव लगा हुआ है, एक आर वन लगा हुआ है, आर टू आर थ्री और आर फोर लगे हुए हैं। तो अगर तुमसे पूछा जाए कि सीरीज में कौन कौन है, तो सीरीज में देखना यार, सीरीज में देखो आर फाइव है, उसके बाद ये रेजिस्टेंस है, लेकिन इसको मैंने शॉर्ट कर दिया है, इसको शॉर्ट कर दिया, इसका मतलब यह है कि भैया आर वन में से तो कोई करंट जाएगा ही नहीं। आई होप ये बात सब लोगों को पता है कि अगर भैया रेजिस्टेंस करता क्या है, करंट को रेस्ट्रिक्ट करता है। तो यार अगर तुम्हारे पास दो पाथ हैं, एक तो है भैया गली कूचे वाली लाइन है जिसमें बहुत जब स्पीड ब्रेकर्स हैं और रास्ता भी अच्छा नहीं है, और एक है तुम्हारे पास एकदम स्मूथ हाईवे, तो तुम प्रेफर करोगे कि तुम स्मूथ हाईवे पे जाओ, ठीक है। तो ये वही है, ये स्मूथ हाईवे तुम्हारे लिए, और यहाँ पे ये रेजिस्टेंसेस लगे हुए हैं, यहाँ पे रास्ता खराब है, तो जो करंट है वो एज इट इज पूरा का पूरा करंट इसमें से चला जाएगा, इसमें से कुछ भी करंट नहीं जाएगा, इसमें से कोई करंट नहीं जाएगा, तो ये रेजिस्टेंस तो मैटर ही नहीं कर रहा। अब ये जो आर टू आर थ्री है मुझे दिख रहे हैं कि ये पैरेलल में है, क्योंकि ये दोनों पॉइंट्स इनके आपस में कनेक्टेड है और ये दोनों पॉइंट्स भी आपस में कनेक्टेड है। तो ये आर थ्री ऐसे है और आर टू ऐसे है, इनके दोनों पॉइंट्स आपस में कनेक्टेड है, तो आर टू आर थ्री तो पैरेलल में। सीरीज में कौन है? सीरीज में है आर फाइव, उसके बाद ये जो कुछ भी नेटवर्क है ये आया, उसके बाद आर फोर आ गया, ठीक है। तो आर फोर और आर फाइव सीरीज में है। ये तो बहुत आसान पार्ट है यार, इसमें एक्सप्लेन करने का भी इतना कुछ है नहीं। भैया दो रेजिस्टेंस पैरेलल में कब होते हैं, सीरीज में कब होते हैं, आई होप ये सब लोगों को पता है।
ठीक है, चलो अगला पार्ट बोल रहा है if every resistor is of two ohm, दो ओम का रेजिस्टेंस है सारे के सारे, तो कितना करंट फ्लो होगा। अब तुम्हें इस सर्किट को सॉल्व करना है, ठीक है। तो अब इधर देखना, इधर देखो, वैसे तो पेन यूज़ करने की भी जरूरत नहीं है इसमें, अगर तुम सही से सोचो इसको तो। देखो आर फाइव है, ये दो ओम का है, आर थ्री आर वन में से तो कुछ भी नहीं जाएगा, तो रेजिस्टेंस ही हटा दो, कुछ नहीं है। ये सर्किट कैसा है बस कि यहाँ बैटरी कनेक्टेड है, ठीक है, यहाँ आर फाइव लगा हुआ है, इसके सीरीज में आर फोर है, यहाँ प्लेन वायर है, प्लेन वायर के बाद आर थ्री ऐसे कनेक्टेड है और आर टू ऐसे कनेक्टेड है, और यहाँ से ये वापस इसमें यहाँ एमीटर लगा दिया अपन ने, यहाँ ये की लगा दी, बस ये सर्किट है अपना, ठीक है। अब यार ये आर फाइव है, अब ये आर फोर है। सर तुम बोलोगे सर ये आर फोर तो नीचे था, आपने यहाँ कैसे लगा दिया? अरे बेटा करंट तो उनमें से होके जाएगा ना, इस आर फोर को मैं यहाँ बनाऊँ, चाहे यहाँ बनाऊँ, चाहे यहाँ बनाऊँ, चाहे यहाँ बनाऊँ, बात तो एक ही है, ठीक है। और ये आर थ्री और आर टू है, ठीक है। आर वन गायब, क्योंकि आर वन के आस पास में प्योर बिना रेजिस्टेंस का वायर लगा हुआ है, तो एज इट इज चला जाएगा, ठीक है। तो अब यहाँ से देखना, टोटल रेजिस्टेंस तुम्हें निकालना है, तो ये है टू ओम और ये टू ओम है, तो टू ओम टू ओम और टू ओम रेजिस्टेंस है सीरीज में लगे हुए हैं, तो क्या हो जाएगा, टू प्लस टू ये हो जाएगा फोर ओम का। ये टू ओम और ये टू ओम ये पैरेलल में लगे हुए हैं, तो इनका इक्विवेलेंट कितना हो जाएगा? याद करो बताया था कि अगर दो इक्वल रेजिस्टेंसेस पैरेलल में लगे हुए हैं तो उनका इक्विवेलेंट जो होगा वो जो रेजिस्टेंस लगे हुए हैं उसका हाफ हो जाएगा। तो ये टू ओम और टू ओम है, ठीक है, ये पैरेलल में लगे हुए हैं तो रेजिस्टेंस इक्विवेलेंट कितना हो जाएगा, टू बाय टू यानी कि वन ओम। या ऐसे देख लो यार, लो R two R three upon R two plus R three, ऐसे लिख के आना पड़ेगा तुम्हें, ऐसे बोल मत देना कि भैया पैरेलल में लगे हुए हैं तो आधा हो जाएगा, नहीं, पूरा लिख के आना पड़ेगा तुम्हें पेपर में, ठीक है। R two R three upon R two plus R three, तो आर इक्विवेलेंट की वैल्यू कितनी आ रही है यहाँ से, two into two upon two plus two. अब ये नीचे भी फोर ऊपर भी फोर, तो वन आ गया। तो यहाँ पे मेरे पास क्या हो गया, two plus two four plus one five, यानी आर इक्विवेलेंट कितना बेटे, फाइव ओम। और तुम्हें बताना है करंट कितना फ्लो हो रहा होगा। तो ये ये सर्किट कैसा हो गया पता है, अब ये एमीटर, ये की, यहाँ रेजिस्टेंस लगा हुआ है, ठीक है, और यहाँ बैटरी लगा लो, चलो बात एक ही है वैसे, पर तुम लोग फिर वापस कहीं और दिमाग लगाओगे। इधर देख लो, यहाँ लगी हुई है बैटरी, यहाँ लगा हुआ है रेजिस्टेंस तुम्हारा, और ये रेजिस्टेंस क्या है, आर इक्विवेलेंट, जिसकी वैल्यू कितनी है, पाँच ओम, और ये पाँच वोल्ट की बैटरी है। एमीटर की इनका कोई रेजिस्टेंस नहीं है, आइडियल है ये। तो यहाँ से अब अगर मुझे करंट निकालना है तो करंट क्या हो जाएगा, वी बाय आर इक्विवेलेंट. नहीं दिख रहा इधर, देख लो, इसको हटा देते हैं अपन, इधर लिख लेते हैं।
हम्म आई कितना हो जाएगा तुम्हारे पास, V बाय आर इक्विवेलेंट, ठीक है। वी कितना है 5, आर इक्विवेलेंट कितना है 5, तो यहाँ से वैल्यू क्या आ गई 1 एम्पियर, 1 एम्पियर वैल्यू आ गई। यानी सर्किट में से करंट कितना जा रहा होगा बेटे, 1 एम्पियर। चमका कि नहीं चमका मेरे बेटे, जल्दी बता दो। आसान सवाल था, बस इसमें तुम्हें एक चीज़ का ध्यान रखना था, बस एक चीज़ का ध्यान तुम्हें बस ये रखना था कि ये जो शॉर्ट कर रखा है इस रेजिस्टेंस आर वन को, इसको कैसे सॉल्व करना है, ठीक है। ये बोर्ड्स में आया हुआ क्वेश्चन है, 3 मार्क्स का है, तीनों के लिए तुम्हें 1 1 मार्क मिल जाएगा इसमें। सॉरी सॉरी 1 1 मार्क नहीं मिलेगा। ये जो फर्स्ट पार्ट था ये हाफ मार्क्स का, ये हाफ मार्क्स का और ये 2 मार्क्स का है, ठीक है। फर्स्ट और सेकंड पार्ट जो है आधे आधे नंबर के हैं, ये तुम्हें दोनों मिलके 1 नंबर देके जाएंगे, और बाकी जो थर्ड पार्ट है तुम्हें 2 नंबर देके जाएगा, क्योंकि इसमें तुम्हें पूरा सर्किट सॉल्व करके और करंट की वैल्यू निकाल के लानी है। पक्की बात है बेटे, चलें अपन आगे। अब जिसको नहीं समझ में आया दोबारा समझ लो, दोबारा समझ लो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इधर देखो, फर्स्ट पार्ट आई होप सबको समझ आ गया होगा, सेकंड भी सबको समझ आ गया होगा, पक्की बात है। थर्ड पार्ट समझो सीधा, ठीक है। थर्ड पार्ट ये बोल रहा था, थर्ड पार्ट भैया ये बोल रहा था कि मेरे को करंट निकालना है इसमें। तो यार ये जो है आर वन, इसको तो मैं गायब कर दूंगा क्योंकि ये तो वायर शॉर्ट कर रखा है, तो ये शॉर्ट वायर जो है आर वन को तो हटा देगा, सारा करंट यहाँ निकल के आ जाएगा, ठीक, सारा करंट यहाँ पे निकल के आ जाएगा, ठीक। अब इधर देखना, इधर देखो, ये एमीटर और की है, ये एमीटर की को भी अपन नेग्लेक्ट करते हैं, सर्किट बना के देखते हैं। 5 वोल्ट की बैटरी है, आर फाइव है, इधर देखो ये रही तुम्हारी 5 वोल्ट की बैटरी और फिर लगा हुआ है आर फाइव, ठीक। उसके बाद क्या है तुम्हारे पास आर वन आ रहा है जो कि अब कैंसिल हो चुका है क्योंकि यहाँ शॉर्टिंग वायर लगा हुआ है, तो यहाँ पे प्लेन वायर है। उसके बाद R two R three parallel में है और आर फोर सीरीज में है। तो ये देखो ये प्लेन वायर आ गया, ये दो resistance, this is R two, this is R three, this is R five, और इसके बाद एक रेजिस्टेंस लगा हुआ है तुम्हारा आर फोर। यहाँ तुम्हारा एमीटर और की लगी हुई है, उसको अपन हटा रहे हैं अभी, ठीक है। ऐसा कुछ तरीके से मेरा सर्किट है, ठीक। तो वो रेजिस्टेंस तो हट गया। अब ये आर फाइव है, ये are to है, ये आर थ्री है, अब ये दोनों पैरेलल में है। अब यार ये आर फोर जो है इसको मैं चाहे यहाँ बनाऊँ, यहाँ बनाऊँ, चाहे यहाँ बनाऊँ, बात तो एक ही है ना। तो मुझे दिख सकता है ना यार, ये भी तो एक रेजिस्टेंस बन जाएगा अल्टीमेटली भाई, इनका इक्विवेलेंट जब आएगा तो ये अल्टीमेटली एक रेजिस्टेंस है मेरे पास इस तरीके से। तो ये आर फाइव और आर फोर सीरीज में है, और are to और आर थ्री का जो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस होगा वो इनके सीरीज में होगा। तो are to और आर थ्री कितने कितने बेटा, 2 ओम। और यहाँ तो मैं निकाल के बताया था कि two into two upon two plus two, इस तरीके से तुम्हारे पास आर इक्विवेलेंट आ जाएगा, यानी 1 ओम। तो ये सर्किट अब कुछ इस तरीके से मेरे को दिखेगा।
ये बैटरी, ये आर फाइव, एक और रेजिस्टेंस, एक और रेजिस्टेंस और इस तरीके से ये आर फाइव है, ये आर इक्विवेलेंट है आर टू आर थ्री का, ये R two R three upon R two plus R three, ठीक है। ये वन ओम हो जाएगा, ये टू ओम हो जाएगा और ये भी टू ओम है। तो two plus two four plus one five, तो आर इक्विवेलेंट की वैल्यू तुम्हारे पास आई थी फाइव ओम। आई होप अब समझ में आया होगा आर इक्विवेलेंट फाइव ओम कैसे आया। पक्की बात है, अभी समझ में आया सब लोगों को? चमक गया, चमक गया, चमक गया, चमक गया। व्हाट इज एमीटर? बेटा एमीटर तो वो है ना जो करंट को मेजर करता है तुम्हारे। ये एमीटर जो लगा रखा है यहाँ पे, ये एमीटर इस चीज़ को मेजर कर रहा है कि इसमें से करंट कितना निकल रहा है। ये जो तुमने निकाला ना कि वन एम्पियर का करंट है, ये वन एम्पियर का करंट तुम्हें कौन दिखाएगा? ये एमीटर तुम्हें बताएगा कि भैया यहाँ पे वन एम्पियर का करंट फ्लो हो रहा है। ये एमीटर तुम्हें बताएगा कितना करंट यहाँ फ्लो हो रहा है, ठीक है। ये एमीटर तुम्हें रीडिंग दे देगा वन एम्पियर की। पक्की बात, अब चमक गया सब लोगों को, बढ़े अपन आगे। चलो अगला सवाल, अगला सवाल बोल रहा है 250 watt electric bulb is lighted for 5 hours daily and 4 6 watt bulbs are lighted for 4.5 hours daily. Calculate the energy consumed in kilowatt hour in the month of February in year 2020. Same सवाल कर चुके हैं अपन क्वेश्चन नंबर वन के बी पार्ट में, उसी का एक, एक और एग्जाम्पल ट्रीट कर सकते हो इसको। अब तुम इसको बहुत आसानी से सॉल्व कर दोगे। कैसे देखो, तुम्हें दे रखा है 250 वॉट के इलेक्ट्रिक बल्ब है, ठीक है, एक ही बल्ब है, कितने का है? 250 वॉट का, और कितनी देर चल रहा है? फाइव आवर्स, ठीक है। तुम्हारे पास चार सिक्स वॉट के बल्ब हैं, ठीक है, जो 4.5 आवर्स पर डे पर डे तुम यूज़ कर रहे हो उनको। तो बताओ कितनी एनर्जी कंज्यूम होएगी ट्वेंटी ईयर ट्वेंटी ट्वेंटी के फेब्रवरी मंथ में, बताओ भाई। तो तुम पहले तो ये निकालो कि एक दिन में कितनी एनर्जी कंज्यूम होएगी, ठीक है। पहले ये निकालो कि एक दिन में कितनी एनर्जी कंज्यूम होएगी। देखो भैया ये दे रखा है मेरे को 250 वॉट, एनर्जी क्या होगा? पावर इनटू टाइम, एनर्जी हो जाएगी पावर इनटू टाइम। तो ये हो जाएगी पावर कितनी है भैया, बल्ब के लिए कैलकुलेट करूँ तो 250 वॉट, टाइम कितना है फाइव आवर्स, ठीक है। तो ये हो जाएगा वन टू फाइव जीरो, ये हो जाएगा तुम्हारे पास कितना one two five zero watt hour, ये हो जाएगा वॉट आवर। और तुम्हें चाहिए किलो वाट आवर में, क्योंकि इस सवाल ने दे रखा है किलो वाट आवर में तुम्हें आंसर करना है। तो किलो वाट आवर में करोगे तो थाउजेंड से डिवाइड कर दोगे, तो एनर्जी फॉर वन बल्ब कितना आ गया ये one point two five kilo watt hour, ये आ गया। अब ये जो छः बल्ब थे तुम्हारे पास, सॉरी चार बल्ब थे सिक्स वाट के, इनके लिए कितना आएगा इसके लिए तो हो गया, अब इसके लिए निकालते हैं। कैसे निकालोगे? सिक्स वॉट के बल्ब है तो एनर्जी हो जाएगी पावर इंटू टाइम, तो पावर हो गई सिक्स, टाइम कितना है फोर पॉइंट फाइव, तो इसको नाइन बाई टू लिख देता हूँ मैं। तो एक दिन में ये इतने टाइम के लिए चल रहा है एक बल्ब, ठीक है। ऐसे कितने बल्ब हैं? चार, तो इसको चार से मल्टीप्लाई कर दिया मैंने, तो ये कितना हो जाएगा, टू से टू टाइम्स गया, आ, ये हो जाएगा twelve into nine that is one zero eight, one zero eight watt hour, ठीक है। ये किसके लिए है? जो छः वॉट के चार बल्ब थे मेरे पास उनके लिए है। तो तुम्हें पूरा प्रॉपर लिख के आना है इसको कि four, four bulb, for a bulb of six watt, ये किसके लिए है? For a bulb of six watt, साढ़े चार घंटे चल रहा है, four point five hours a day चल रहा है वो, तो एक बल्ब कितना कंज्यूम करेगा? वन जीरो एट वाट आवर। तो चार बल्ब कितना कंज्यूम करेंगे बेटे? एक second, okay okay okay, six bulbs four point five hours के लिए, ओके। ये चारों बल्ब का निकाला है अपन ने, फोर, फोर बल्ब्स। ये जो फोर, भाई एक बल्ब के लिए कितना है? छः वॉट है और चल कितना देर रहा है? फोर पॉइंट फाइव। और ऐसे सिमिलरली अगर चार बल्ब होंगे तो मैंने उसको चार से मल्टीप्लाई इसीलिए किया ताकि चार बल्ब के लिए आ जाए, तो वन जीरो एट वाट आवर। अगर किलो वाट आवर में करोगे तो, तो energy four, four bulbs of six watt कितना हो जाएगा? Zero point one zero eight kilo watt hour. पक्की बात है। अब तुम निकाल दो भैया कि एक दिन में टोटल कितना होगा, total energy consumed in one day. एक दिन में टोटल एनर्जी कितनी कंज्यूम होएगी भैया? One point two five zero plus zero point one zero eight, ठीक है, ये हो जाएगी किलो वाट आवर में। तो ये कितना आ जाएगा तुम्हारे पास? ये हो जाएगा one point three five eight, one point three five eight आ जाएगा किलो वाट आवर। ये है पर डे का, ये है पर डे का। तुमसे पूछा क्या है? पूरे महीने का। कौन सा महीना, कौन सा मंथ? फरवरी ऑफ ट्वेंटी ट्वेंटी। अब ट्वेंटी ट्वेंटी भैया लीप ईयर है, तो इसमें फरवरी में ट्वेंटी नाइन डेज रहे होंगे, फरवरी में ट्वेंटी नाइन डेज रहे होंगे। तो यहाँ पे तुम देख लो फॉर twenty nine days, twenty nine days के लिए कितना हो जाएगा? तो एक दिन में कितना हो रहा था बेटे? वन पॉइंट थ्री फाइव, तो ट्वेंटी नाइन डेज में कितना हो जाएगा? इसको ट्वेंटी नाइन से मल्टीप्लाई कर दो, तो ये कितना आ जाएगा तुम्हारे पास? ये आ जाएगा thirty nine point one five kilo watt hour. भाई तुमने पर डे का निकाल लिया, ट्वेंटी नाइन डेज का निकाल लिया, तो ट्वेंटी नाइन डेज का ये आ गया तुम्हारे पास, इतनी एनर्जी कंज्यूम हो जाएगी थर्टी नाइन पॉइंट वन फाइव। चमका कि नहीं चमका मेरे बेटे? आसान सवाल था अगर तुमने फर्स्ट का बी पार्ट अटेंड किया था तो।
बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, काफ़ी लोगों के आंसर भी आ चुके हैं। और इसी क्वेश्चन में ये भी ऐड कर सकता था कि सपोज करो कि ELECTRICITY की रेट दे देता तुम्हें पर यूनिट की, सपोज करो पाँच, फाइव रुपीज़ है पर यूनिट, तो इतने किलोवाट आ रहे हैं, ठीक है। अब वन यूनिट की प्राइस होती है फाइव रुपीज़, तो इसको फाइव से मल्टीप्लाई कर दोगे तो पूरे फेब्रुअरी मंथ का बिल आ जाएगा तुम्हारा। एक बार दोबारा रिकॉल करवा रहा हूँ, जल्दी देख लो, पूरा रिकॉल करवा रहा हूँ कि किस तरीके से अपन ने क्वेश्चन सॉल्व किया। मेरे को दे रखा था कि भैया टू फिफ्टी वॉट के इलेक्ट्रिक बल्ब है, उसको मैंने दिन के पाँच घंटे चलाया, तो दिन के पाँच घंटे चलाया मैंने एक बल्ब को पाँच घंटे पर डे पे चलाया, उसकी पावर कितनी थी टू फिफ्टी वॉट। फिर चार बल्ब थे मेरे पास छः वॉट के, four point five hours a day चलाया, तो एनर्जी क्या होगी पावर इनटू टाइम। तो एक बल्ब की निकालू जो टू फिफ्टी वॉट का था, तो पावर इनटू टाइम, तो one two five zero watt hour per day. मुझे चाहिए था किलो वाट आवर में, क्योंकि सवाल ने पूछा है किलो वाट आवर में निकालो, तो मैंने थाउजेंड से डिवाइड कर दिया, तो ये one point two five zero kilo watt hour आ गया। फिर सिमिलरली चार बल्ब थे, फोर सिक्स वॉट बल्ब्स, ठीक है, चार बल्ब थे तो एक बल्ब के लिए कितना हो जाएगा, पावर कितनी सिक्स, ठीक है, टाइम कितना लगा फोर पॉइंट फाइव आवर्स, यानी कि नाइन बाई टू, ये एक बल्ब के लिए हो गया। चार बल्ब के लिए निकालना है तो मैं इसको मल्टीप्लाई कर दूंगा फोर से, तो ये आ गया मेरे पास वन जीरो एट वाट आवर। एक दिन में चार बल्ब कितना कंज्यूम करेंगे, ठीक है। और किलो वाट आवर में निकालना तो, तो थाउजेंड से डिवाइड कर दिया तो ये आ गया zero point one zero eight kilo watt hour. अब टोटल एनर्जी पूरे दिन में कितनी हुई, तो चार बल्ब तो है सिक्स वॉट के और एक बल्ब टू फिफ्टी वॉट का, उनकी एनर्जी को ऐड कर दिया मैंने, तो आ गया वन पॉइंट टू फाइव जीरो, ये आ गया zero point one zero eight kilo watt hour, ठीक। और इनको पूरा तुमने ऐड किया तो वन पॉइंट थ्री फाइव एट आ गया पर डे। ये है पर डे का डेटा। अब तुम्हें बताना है फरवरी ट्वेंटी ट्वेंटी में, तो लीप ईयर है, लीप ईयर है तो ट्वेंटी नाइन डेज हैं, तो उसको तुमने ट्वेंटी नाइन से मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है, ट्वेंटी नाइन से मल्टीप्लाई कर दिया तो ट्वेंटी नाइन से मल्टीप्लाई कर दो थर्टी नाइन पॉइंट वन फाइव तुम्हारे पास आंसर निकल के आ गया। बता दो बेटा चमका कि नहीं चमका, आई होप अब सबको समझ आ गया होगा, ठीक है। सर हम चार बल्ब के लिए क्यों आंसर ला रहे हैं? चार बल्ब के लिए इसलिए ला रहे हैं बेटा क्योंकि चार बल्ब चल रहे हैं। यहाँ दे रखा है ना क्वेश्चन में कि चार बल्ब हैं सिक्स वॉट के, सिक्स वॉट के चार बल्ब हैं, इसलिए अपन चार बल्ब के लिए सॉल्व कर रहे हैं। समझ आया? जितने बल्ब देंगे उतने के लिए सॉल्व करोगे। भाई अगर तुम्हारे घर में चार बल्ब लगे हैं तो तुम्हें चारों बल्ब के लिए बिल पे करना पड़ेगा ना। ऐसा थोड़ी है कि गवर्नमेंट तुम्हें बिल सिर्फ एक बल्ब के लिए पे करना पड़ेगा। भाई तुम्हारे घर में जितने भी अप्लायंसेज लगे हुए हैं, AC, fridge, TV, bulb, tubelight, heater, सबके लिए तुम्हें ELECTRICITY बिल देना पड़ता है ना। तो यहाँ पे चार बल्ब तो सिक्स वॉट के थे, एक बल्ब टू फिफ्टी वॉट का था, तो उन सबने टोटल एनर्जी कितनी कंज्यूम करी उन सबको तुम ऐड करोगे तो तुम्हारे पर डे का डेटा आ जाएगा। पर डे का डेटा आ गया तो फिर उसके बाद तुम ट्वेंटी नाइन डेज का निकाल लोगे। ठीक है बेटा, तो आई होप सबको समझ आ गया होगा अब। ओके ओके ओके, चलें अपन अब आगे, अगला सवाल देख लो। अपन ऐसा करते हैं क्विज खेल लेते हैं अब, ठीक है। और एक क्वेश्चन है जो तुम्हें होमवर्क में दे रहा हूं, उसको करके लेके आना। क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट ले लो पहले, देख लो। Power of a heater is 4 kilo watt, इसका मैं हिंट भी देके जाऊंगा तुम्हें, सॉल्व तुम्हें करना है पूरा। 220 वोल्ट से कनेक्ट कर दिया, तुम्हें निकालना है magnitude of current, resistance of heater, energy spent in 2 hours, और कॉस्ट निकालनी है अगर कॉस्ट जो तुम्हारी पर यूनिट की है वो 50 पैसे है तो, ठीक है। तो इसको कैसे सॉल्व करना है मैं तुम्हें पूरा बता के जा रहा हूँ, सॉल्व करना तुम्हारी मर्जी है, मर्जी नहीं है कंपलसरी है, सॉल्व करना है तुम्हें, मतलब सॉल्व करना तुम्हारी जिम्मेदारी है। देखो कैसे सॉल्व करोगे, इसने बोला रखा पावर दे रखी है 4 किलो वाट, वोल्टेज दे रखा है 220 वोल्ट, तुम्हें निकालना है मैग्नीट्यूड ऑफ करंट। तो तुम्हें पता है भैया फर्स्ट पार्ट के लिए मैं बोल सकता हूँ P equal to V I, ठीक है। अब तुम्हें यहाँ पे, यहाँ पे तुम्हें पावर दे रखी है, वोल्टेज भी दे रखा है, तो करंट की वैल्यू आ जाएगी यहाँ पे। चलो फर्स्ट पार्ट इस तरीके से सॉल्व कर लोगे। सेकंड पार्ट क्या है, रेजिस्टेंस ऑफ हीटर। तुम जानते हो Ohm's law V equal to I R, ठीक है। तो तुम्हें यहाँ से आई की वैल्यू जो निकालोगे उसको यहाँ रखना है, वी की वैल्यू तुम्हें क्वेश्चन में दे रखी है 220 वोल्ट, तो यहाँ से आर की वैल्यू भी आ जाएगी। सेकंड पार्ट खत्म, ठीक है। Third part, energy spent in 2 hours, 2 घंटे में कितनी एनर्जी कंज्यूम होगी, ठीक है। तो पावर तो तुम्हें पता है 4 किलो वाट आवर, तो एनर्जी क्या हो जाएगा, पावर इंटू टाइम। तो ये 4 किलो वाट है तो 4000 वॉट इंटू टाइम कितना है, 2 घंटे, तो ये आ जाएगा तुम्हारे पास 8 किलो वाट आवर, 2 घंटे टाइम है, या 8000 वाट आवर हो जाएगा या 8 किलो वाट आवर आ जाएगा, ठीक है। थर्ड पार्ट भी खत्म। फोर्थ पार्ट क्या बोल रहा है, it's cost if 1 unit, एक यूनिट की कॉस्ट है 50 पैसे, तो 8 किलो वाट आवर की तुम एनर्जी यूज कर रहे हो तो 1 किलो वाट आवर के लिए तुम्हें देने पड़ रहे हैं 50 पैसे, तो 8 किलो वाट आवर के लिए कितने देने पड़ेंगे, 8 इंटू 50 पैसे, यानी कि 400 पैसे। होमवर्क में क्या करोगे, इतना आसान सवाल है तो यही सॉल्व हो गया, बताओ, हिंट देते देते पूरा क्वेश्चन सॉल्व हो गया है तो, ठीक है। चलो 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 चलो, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, ठीक है। इनके भी आंसर निकाल लो, फिर सॉल्व तो हो गया। P equal to V I है, तो आई कैसे निकालोगे, P यानी कि 4000 डिवाइडेड बाय 220, तो ये कितना आ गया, 0 से 0 चला गया, और इसको 2 से कैंसिल कर दोगे तो ये 11 टाइम्स और ये 200, तो ये आ गया 200 बाय 11 एम्पियर्स। और सिमिलरली रेजिस्टेंस निकालना है तो रेजिस्टेंस हो जाएगा V यानी कि 220 डिवाइडेड बाय I, I कितना है 200 बाय 11, तो ये 0 एक 0 से एक 0 चला गया, ठीक है, और 2 से ये 10 टाइम्स और 2 से ये 11 टाइम्स, तो 11 इंटू 11 कितना आ गया, 121 डिवाइडेड बाय 10 यानी कि 1.21 ohm, sorry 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 12.1, ये आ जाएगा तुम्हारे पास 12.1 ओम। रेजिस्टेंस की वैल्यू भी आ गई, एनर्जी तुम निकाल ही चुके हो 8 किलो वाट आवर और पावर भी निकाल ली। खत्म खत्म खत्म। हाँ बेटे मजे आ गए, चमक गया सब लोगों को, चमक गया हो तो मुझे जल्दी से कमेंट सेक्शन में बताओ, फिर अपन क्विज खेलते हैं अगला। चलो बेटा सेकंड क्विज, सेकंड क्विज तुम लोगों की स्क्रीन के सामने ये रहा। When a wire of uniform cross section A, length T and resistance R is bent into a complete circle, resistance between any two of diagram, uh, dia-, diagrammatically opposite point. Diagrammatically नहीं आएगा बेटा, डायमेट्रिकली आएगा। मे बी शायद क्विज तुम्हारी स्क्रीन पर अपीयर नहीं हो रहा हो, यहीं पे कर लो इसको, ठीक है। डायमेट्रिकली ऑपोजिट पॉइंट पे कितना होगा, तो इसको भी अपन एज अ क्वेश्चन ही सॉल्व कर लेते हैं। ऐसा करते हैं, आज थोड़ा टेक्निकली ग्लिच आ रहा है तो उसकी वजह से तुम्हारी स्क्रीन पे क्वेश्चन नहीं आ पा रहा है। इधर देख लो, एक वायर था जिसका रेजिस्टेंस था आर, ठीक है, एक वायर है इसका रेजिस्टेंस रहा होगा आर। अब इसको घुमा के तुमने भैया सर्कल में बना दिया, तो इसको सर्कल बना दिया, तो यार इस सर्कल का भी रेजिस्टेंस तो आर ही रहेगा क्योंकि अल्टीमेटली वायर तो ये वही है। अब इसका डायमेट्रिकली ऑपोजिट पॉइंट्स की तुम्हें बात करनी है। डायमेट्रिकली ऑपोजिट पॉइंट मतलब एक पॉइंट ये रहा और एक पॉइंट ये रहा, इस पॉइंट और इस पॉइंट के बीच में तुम्हें रेजिस्टेंस बताना है, ठीक है। तो अब यहाँ से जब करंट आएगा तो उसके पास दो रेजिस्टेंस, दो रास्ते दिखेंगे उसको, यानी कि अब ये पार्ट और ये पार्ट पैरेलल में आ गए, ऐसा बोल सकता हूं मैं, ठीक है। अब ये पूरे का रेजिस्टेंस आर था तो आधे का कितना होगा बेटे, आर बाई टू, तो ये इस पार्ट का हो जाएगा आर बाई टू और इस पार्ट का हो जाएगा आर बाई टू। अब आर बाई टू और आर बाई टू पैरेलल में कनेक्टेड है तो उनका इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस कितना हो जाएगा, आर बाई फोर। अभी बताया था कि बराबर बराबर रेजिस्टेंस पैरेलल में कनेक्टेड है तो इक्विवेलेंट हो जाएगा हाफ। यहाँ पे R by two R by two parallel में कनेक्टेड है तो इक्विवेलेंट कितना हो जाएगा, आर बाई टू का हाफ, यानी कि आर बाई फोर। यानी कि option number A will be the correct answer for this question, ठीक है। चलो अगला सवाल क्या था बेटे, किसी को कोई डाउट तो नहीं आया ना यार इस वाले क्विज में? अपन ने काफी स्पीड में सॉल्व कर लिया है क्योंकि इस तरीके के क्वेश्चन अपन बहुत बार कर चुके हैं, ठीक है। पैरेलल कनेक्शन में टोटल रेजिस्टेंस, पैरेलल कनेक्शन में टोटल रेजिस्टेंस डिक्रीज होता है, ठीक है। पैरेलल कनेक्शन की खासियत क्या होती है कि भैया जो अगर मैंने दो चार रेजिस्टेंस पैरेलल में कनेक्ट कर रखे हैं तो जो उनका इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस आएगा ना, वो जितने भी रेजिस्टेंसेस थे उन सबसे कम वैल्यू होगी उसकी, ठीक है। और सीरीज में कनेक्ट करोगे तो जो इक्विवेलेंट आएगा उसकी वैल्यू जितने भी रेजिस्टेंस सीरीज में कनेक्टेड थे उन सब रेजिस्टेंस से ज़्यादा ही निकल के आएगी। ये खासियत होती है, बहुत बार बताया मैंने तुम लोगों को क्लास में, ठीक है। तो टोटल रेजिस्टेंस क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा। Option number B will be the correct answer for this question, ठीक है बेटा। चलो तो एक बार मुझे जल्दी से बता दो, पोल करवा दो, पोल करवा रहा हूँ एक बार मैं, ठीक है। तो पोल में मेरे को बता दो, और आज की क्लास को फिर अपन यहीं पे समाप्त करते हैं। ये सारे क्वेश्चन आज जो अपन ने किए सारे बोर्ड्स के क्वेश्चन थे, तो आई होप आप लोगों को अच्छे से समझ में आया होगा। हम्म, पोल करवा रहा हूँ बेटा, जल्दी से बता दो मेरे को, फिर अपन क्लास को एंड करते हैं। और अगली क्लास में अपन जो है, जैसा कि तुम लोग बोल रहे हो कि लाइट चैप्टर के क्वेश्चन करने हैं, तो मोस्ट प्रोबेबली मैं लाइट क्वेश्चन, लाइट चैप्टर के ही क्वेश्चन लेके आने वाला हूँ। और जिन लोगों को, अच्छा हाँ सुन लो एक बात और, जिन लोगों को लाइट चैप्टर पढ़ना है, जिन लोगों को लाइट चैप्टर पढ़ना है वो अपना जो दूसरा वाला बैच चल रहा है टेंथ क्लास का ही, जो कि शाम को छः बजे जिसकी क्लास होती है, उस बैच में आ जाना। वहाँ पे मैं लाइट चैप्टर के तुम्हें मतलब पूरा चैप्टर पढ़ाऊंगा, और ये जो आठ बजे वाला बैच है अपना, इसमें सिर्फ क्वेश्चन सीरीज चलेगी, तो वहाँ पे आके पढ़ना और यहाँ पे और एक्स्ट्रा क्वेश्चंस कर लेना। वहाँ पे मैं एग्जांपल्स के लिए एक दो क्वेश्चन कराऊंगा, बाकी क्वेश्चन सीरीज जो है हमारी लाइट चैप्टर की रात को आठ बजे वाला जो बैच है उसमें होगी, और सिक्स पी एम वाला जो बैच है उसका पूरा टाइम टेबल आप लोगों को पता ही ऑलरेडी, ठीक है। तो उस बैच में अपन लाइट चैप्टर शुरू कर रहे हैं, अगली जो क्लास होगी उसके बाद से, ठीक है। अगली जो भी क्लास है अपनी सिक्स पी एम वाली, उसमें अपन लाइट चैप्टर शुरू कर देंगे, और आठ बजे वाले जो बैच है उसमें नेक्स्ट लेक्चर से ही मैं आप लोगों के लिए लाइट चैप्टर के क्वेश्चंस लेके आ जाऊंगा, ठीक है बेटा। तो आई होप आप सब लोग जो बोल रहे थे लाइट चैप्टर, वो अपन नेक्स्ट क्लास से शुरू करने वाले हैं, ठीक है। तो तब तक मजे मारो, क्रिसमस है, merry Christmas to all of you, ठीक है बेटा। मिलते हैं अपन अगली क्लास में, तब तक बाय बाय।